नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आशीष और आप देख रहे हैं learn well चैनल। दोस्तों, हम लोग जब भी जाते हैं यहाँ पे एंट्री करने के लिए तो हमारी ऐसी कुछ एंट्रीज होती हैं जो हमें बार बार रिपीट करना पड़ता है। जैसे अभी यहाँ पे ये सेल्स की एंट्री है, जर्नल की एंट्री है और पेमेंट की एंट्री है। जैसे ये जर्नल वाली एंट्री है, ऑफिस एक्सपेंस है, हमें बहुत सारे ऑफिस एक्सपेंसेस बुक करने हैं, मान लीजिए दस दस हज़ार के। तो अपन क्या करते हैं, एंट्री को ओपन करते हैं, यहाँ पे जो भी चीज़ें हैं वो आपको फिर सेव करनी पड़ती है। यहाँ पे ऐसे ही पेमेंट अगर आप करते हैं, जैसे लोकल कन्वेंस है, सौ सौ रुपये, पचास पचास रुपये दिन भर किसी न किसी को देना पड़ता है और एंट्रीज करने में आपको काफ़ी ज़्यादा टाइम लग जाता है। तो ये सब चीज़ें हम लोग फास्ट कैसे कर सकते हैं, इसी को हम लोग देखेंगे इस वीडियो में। अभी जैसे मैं यहाँ पे वाउचर टाइप में यहाँ पे जाके मैंने डबल क्लिक किया उस वाउचर के ऊपर में, तो ये मेरा वाउचर ओपन हो गया। लेकिन अभी हम लोग क्या करें कि अगर मुझे ये एंट्री को और भी ज़्यादा इसकी एंट्रीज बनानी है एक के बाद एक, तो मैं इस पर डबल क्लिक करूं तो ये एंट्री हो जाए उसकी। यहाँ पे अलग से वाउचर ना ओपन होके मैं जैसे ही डबल क्लिक करूँ उसकी एंट्रीज होते जाए। मैं जितनी भी बार डबल क्लिक करूँ उतनी एंट्रीज हमारी यहाँ पे पोस्ट होती जाए, तो काफ़ी अच्छा हो जाएगा दोस्तों, बहुत ही बढ़िया काम हो जाएगा अपना। तो चलिए देखते हैं कैसे कर सकते हैं इसको। तो सबसे पहले हमें एक टेक्स्ट डॉक्यूमेंट ले लेना है, उसी में हमें कोड कुछ लिखने हैं, बहुत छोटा मोटा कोड रहेगा ये। इसका एक नाम अपन फाइल का रख देते हैं, जैसे मैं Fast Entry करके एक नाम रख देता हूँ। अब ये फाइल को ओपन करते हैं, इसी में हमें कुछ कोड्स लिखने हैं चार लाइन के। तो दोस्तों हमें सबसे पहले अपने डे बुक में जाने से वहाँ पे अपन एंट्री कर सके, इस हिसाब से अपने कोड लिखना है कि जैसे हम लोग डे बुक में जाएं और डे बुक में जाके वहाँ से एंट्रीज को कर सके। तो उसके लिए हमें डे बुक का लोकेशन यहाँ पे देना पड़ेगा। तो यहाँ पे एक ऐसा ब्रैकेट ले लेंगे और यहाँ पे हैश के साथ में लिखेंगे लाइन। तो अभी हम लोग डे बुक की लाइन पे वर्क करेंगे और यहाँ पे लिखेंगे D S P V C H D Y B K. तो ये हमारा डे बुक हो गया, डी वाई बी के और डिटेल। तो V C H D Y B K detail करके यहाँ पे लिखना है। ये स्पेलिंग आपको सेम लिखना है, हैश लगाना है, लाइन लिखना है, ये सभी कुछ सेम होना चाहिए। अब इसके बाद दोस्तों हमें एक की दे देना है। तो की हमारा क्या रहेगा उसका एक आप नाम दे सकते हैं कुछ भी। तो यहाँ पे मैं learn well डबल कर देता हूँ, यानी कि हम जब उस पर डबल क्लिक करें तो वो चीज़ हमारा काम कर जाए। तो यहाँ पे मैंने learn well डबल करके दे दिया। अब इस की का एक डिफिनीशन बना देते हैं। यहाँ पे फिर से की लिखते हैं ब्रैकेट के अंदर में और इसी नाम को फिर से यहाँ पेस्ट करके ब्रैकेट को क्लोज कर देंगे। अब दोस्तों यहाँ पे हमें अपनी की का टाइटल वगैरह देना है तो दे सकते हैं, टाइटल दे देते हैं जैसे वाउचर एंट्री करके मैं एक नाम दे देता हूँ। वो तो हमने वहाँ पे की का नाम दे दिया है अपने, और की कैसे वर्क करेगी उसके लिए हम लोग यहाँ पे लिखेंगे, की के आगे लिखेंगे लेफ़्ट डबल क्लिक। तो ये लेफ़्ट डबल क्लिक लिखने से अपन जब भी दो बार क्लिक करेंगे तो वो एक्शन वहाँ पे हो जाएगा। तो एक्शन क्या होगा, यहाँ पे लिखेंगे एक्शन, यहाँ पे लिख देंगे कॉल और learn well वाउचर करके ऐसा कुछ भी आप एक नाम दे सकते हैं। तो ये मैंने ये नाम दे दिया। अब इसी को मैं कॉपी कर लूँगा। अब यहाँ पे फिर एक ब्रैकेट में मैं फंक्शन लिखूँगा और इसी नाम को पेस्ट कर दूँगा जिसको हम लोग को कॉल कराना है। यहाँ पे हम लोग जो कॉल करा रहे हैं तो इसी नाम को मैंने यहाँ पे पेस्ट कर दिया। और यहाँ पे हमें कुछ भी एक रैंडम एक नंबर बस लिखना है। यहाँ पे आप कुछ भी लिख सकते हैं, जैसे मैंने टेन लिखा, कॉलन का चिन्ह लगा देना है और यहाँ पे देना है ट्रिगर की। अब ट्रिगर की क्या रहेगा हमारा, आल्ट प्लस टू रहेगा और कॉमा लगा के आल्ट टू हो जाए, उसके बाद फिर कंट्रोल ए से सेव हो जाए। ठीक है दोस्तों, तो हम क्या करेंगे, जब भी हम लोग लेफ़्ट डबल क्लिक करेंगे यानी कि दो बार डबल क्लिक करेंगे तो हमारा ये एक्शन हो जाएगा, आल्ट टू प्रेस होगा टैली के अंदर और कंट्रोल ए भी प्रेस हो जाएगा उसी समय में। तो ये हमारा यहाँ पे काम हो जाएगा। अब इसको सेव कर देते हैं, ये मैंने सेव कर दिया। अब इसको टैली में चल के लोड करते हैं। तो यहाँ पे अपन चलते हैं हेल्प में, एड ऑन में चले जाएंगे और यहाँ पे मैनेज लोकल tdl करेंगे। अब ये जो भी फाइल है अपनी डेस्कटॉप में पड़ी हुई है तो अपन डेस्कटॉप से इसको सेलेक्ट कर लेंगे। ये Fast Entry करके है, स्पेलिंग फास्ट का थोड़ा गलत है, एफ ए एस टी होगा, मैंने लास्ट में ई भी लगा दिया है, तो स्पेलिंग से इसमें कोई फ़र्क नहीं पड़ता, आप फाइल का नाम कुछ भी दे सकते हैं। तो अब दोस्तों ये tdl हमारा हो चुका है लोड। अब हम लोग करते हैं इस पर डबल, डबल क्लिक। तो अभी जैसे मान लीजिए मुझे सेल्स की एंट्री करनी है, अब यहाँ पे जो मेरी सेल्स की एंट्री पड़ी हुई है कुछ इस टाइप से, इसमें आपका आइटम डिटेल आ गया, कुछ जीएसटी वगैरह भी हो सकते हैं। मान लीजिए पचास रुपये मेरा जीएसटी हो गया, तो इस टाइप से अपनी एंट्री है मान लीजिए सेल्स की। अब इसी का मुझे कई सेल्स की एंट्रीज और करनी है, तो मैं क्या करूँगा, इस पर डबल क्लिक करूँगा तो ये अपनी दूसरी एंट्री हो गई। फिर से तीन एंट्री चाहिए, मैंने फिर डबल क्लिक किया, फिर तीसरी एंट्री भी हो गई, चौथी भी हो गई। तो जितनी भी बार आप डबल क्लिक करते जाएंगे आपकी एंट्रीज होती जाएंगी। सेम वैसे ही जर्नल एंट्री ऑफिस एक्सपेंस की मुझे चार पांच बुक करनी है और तो मैं यहाँ पे जर्नल पे डबल क्लिक करूँगा, ये जितनी भी एंट्रीज मुझे बुक करनी है उतनी बार मैं डबल क्लिक करूँगा, एंट्रीज हमारी यहाँ पे बुक हो जाएंगी। सेम ऐसे अपना पेमेंट है, अपना कैश जो अपन लोकल कन्वेंस दिए हैं सौ सौ रुपये पचास रुपये, आपको जितने की भी एंट्री करनी है आप यहाँ पे पेमेंट पे भी आप डबल क्लिक करते जाइए, एंट्री हमारी होते चले जाएगी। तो दोस्तों इस तरीके से हम लोग बहुत ही आसानी के साथ में Fast Entry कर सकते हैं जो अपने रिपीटेड वाले वाउचर हैं उसके लिए। तो दोस्तों इसको आप ज़रूर बनाइए, काफ़ी बढ़िया चीज़ है, काफ़ी हेल्पफुल होगा आपके लिए। और भी ऐसी ही चीज़ें मैं लेके आऊँगा नेक्स्ट वीडियो में। तो अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया है चैनल को तो प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए, और अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ इसे लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए। तो मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।